नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हम लोग हैं दिल्ली कार्यालय पे, bsp के कार्यालय पे, और हमारे साथ डॉक्टर Ashok Siddharth हैं जो किसी नाम तारीफ के मोहताज नहीं है। स्वागत है सर आपका हमारे।
जय भीम, धन्यवाद आपको बहुत बहुत।
जी, मेरे पीछे जो फौज खड़ी हुई है ये हजारों की संख्या में है। उसका कारण है कि ये छोटे-छोटे संगठन चलाती थे और एक-एक व्यक्ति कई-कई हजार लोगों से संपर्क में है। और ये जो फौज है ये है वाल्मीकि समाज की फौज। आप समझ लीजिए कि वाल्मीकि समाज जहाँ पे खड़ा हो जाता है वहीं से लाइन शुरू हो जाती है और दिल्ली का वाल्मीकि समाज पूरे तन मन धन से यहाँ पर समर्पित हो गया है। सर, ये हजारों की तादाद में आज वाल्मीकि समाज के जो संगठन के नेतृत्व करने वाले लीडरान हैं वह यहाँ पे जुड़ रहे हैं। किस नज़र से आप देखते हैं, क्या कहना चाहेंगे वाल्मीकि समाज?
देखिए, हम इसको वाल्मीकि समाज की नज़र से नहीं देख रहे हैं, हम इसको बहुजन समाज के एक पार्ट के एक ग्रुप के हिस्से के रूप से देख रहे हैं, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी और उसकी राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय बहन जी उन पचासी लोगों को, पचासी परसेंट लोगों को हिस्सेदारी देने की बात करती हैं, जिसमें एक समाज वाल्मीकि समाज जो ऐसी समाज के अंतर्गत आता है।
जी। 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 जी।
तो बहुजन समाज पार्टी पहला प्रयास उसका है कि जितने भी शेड्यूल कास्ट के जितनी भी समाज के लोग हैं, जितनी उपजातियां हैं, वो सब एकत्र होकर के इस संगठन को, इस पार्टी को मजबूत करने का काम करें।
जी। जी।
और आज इसी क्रम में हाँ, दिल्ली प्रदेश के बहुत सारे लोग जो अशोक अज्ञानी जी के नेतृत्व में, पहले भी राजस्थान में काफ़ी लोग जुड़े थे। राजस्थान के वो जिस समय हम लोग माननीय नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद जी के नेतृत्व में यात्रा चल रही थी, उस समय हजारों की संख्या में आप स्वयं वहाँ मौजूद थे, आपने देखा।
जी। जी।
और उसी तरीके से इन्होंने इस बार पार्लियामेंट के चुनाव को मद्देनज़र ध्यान में रखते हुए अपने तमाम साथियों को बहुजन समाज पार्टी से जोड़ने का काम किया है।
क्या कहना चाहेंगे बीजेपी के जो है, क्या कहना चाहेंगे बीजेपी के जो एमपी हैं वो हंसराज हंस हैं, और कांग्रेस भी वाल्मीकि समाज की बात करती है, उनके संगठनों को मजबूत करने की लगातार बात करती है। क्या फ़र्क है बहुजन समाज पार्टी के नेतृत्व में और, और बीजेपी के नेतृत्व में या कांग्रेस के या और पार्टियों के नेतृत्व में क्या मिलेगा? बहुजन जो आज भी वाल्मीकि समाज है वो गटर में घुसने का ही काम कर रहा है, तो इसको क्या मिलेगा?
बस आपके क्वेश्चन में ही आंसर भी है कि दिल्ली में आप देखते हैं आम आदमी पार्टी ने भी हिस्सेदारी दे, मतलब उनको अपनी तरफ जोड़ने का काम किया।
जी। जी।
लंबे समय तक कांग्रेस जोड़े रही, बीजेपी जोड़ती है। बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, तमाम समाजवादी समाजवादी चिंतक की पार्टियां, इनका उद्देश्य होता है बहुजन समाज के इस वर्ग का जो बड़े पैमाने पर इसको सिर्फ धर्म और उसके नाम पे गुमराह करके या जात का द्वेष फैला करके इनका वोट लेना है।
जी। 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 जी।
बहुजन समाज पार्टी उन पार्टियों में एक बेसिक अंतर है कि बहुजन समाज पार्टी इन्हें अपने शरीर का एक अंग मानते हुए, अपना हिस्सा मानते हुए इनको हिस्सेदारी देने की बात करती है और हिस्सेदारी न सिर्फ देने की बात करती है, उसको करके दिखाने की बात करती है।
जी। जी।
उत्तर प्रदेश में चार चार बार की सरकारों में इस बात का एग्जाम्पल बहन जी ने स्पष्ट रूप से करके दिखाने का काम किया है। तो बहुजन समाज पार्टी आने वाले समय में भी जैसा कि जिस तरह से माहौल है, जिस तरह से लोग बहुजन समाज पार्टी के साथ जुड़ रहे हैं, उसमें स्पष्ट रूप से एक बात उभर करके आती है कि एक तरफ एनडीए गठबंधन है, एक तरफ यूपीए गठबंधन है, और दोनों ही गठबंधन इतिहास इस बात के साक्षी, इन्होंने इस देश के बहुजन समाज को सिर्फ ठगने का काम किया है।
जी। जी।
अगर ठगने का काम नहीं किया होता तो 1950 में भारत का संविधान, 26 जनवरी 1950 में भारत का संविधान, पवित्र संविधान लागू हुआ, इम्प्लीमेंट हुआ, चालू हुआ, स्टार्ट हुआ, और उससे लेकर के आज तक लगभग 75 वर्ष हो गए हैं।
जी। जी।
75 वर्ष लागू होने के बाद भी अगर इन पार्टियों की नीयत अच्छी होती, इन पार्टियों की समाज के प्रति ईमानदारी से कुछ करने का की इच्छा जागृत इनके मन में होती, तो ये भारत के संविधान में दी गई सहूलतें, चाहे वो आरक्षण हो, रिजर्वेशन हो, सरकारी नौकरियों में, शिक्षा में हो, या फिर बाकी की सहूलतें जो मान सम्मान है, उसको इन्होंने पूरा किया होता। आज तक ना तो इन्होंने 15% केंद्र सरकार की नौकरियों में एसटी का पूरा किया, ना साढ़े सात परसेंट एस टी का पूरा किया, ना सत्ताईस परसेंट बानवे में उन्नीस सौ बानवे से लागू होने के बाद ओबीसी का पूरा किया। तो इनकी तो नीयत ही में खोट है। ये तो सिर्फ और सिर्फ वोट का वोट लेने के लिए तमाम तरह के नाटक, सिर्फ इनका काम है कि किसी तरीके से इनका झूठा सच्चा इन्हें इतना इतना खाना दो कि ताकि ये जीवित भर रहें और इन्हें सर्कस दिखाते रहो। तो ये एक तरफ सर्कस दिखा रहे हैं, कभी पाकिस्तान के नाम पर, कभी चाइना के नाम पर, कभी मंदिर के नाम पर, कभी किसी और के नाम पर, ये कुछ ना कुछ, कभी जात के नाम पर, कभी कुछ ना कुछ ये सर्कस दिखाने का काम करते हैं और ऊपर से वोट लेने का काम करते
डॉक्टर साहब, आप साहब बहुत सारे मंचों पर ऐसी बातें बोलते हैं कि ये तो बहन जी ने पहले ही कर रखा था, ऐसा बहन जी ने पहले ही लागू कर दिया था कि न जो पुराने बहन जी के जितने भी विचार थे, बहन जी के जितने भी काम थे, उनको नई तरीके से प्रस्तुत करने का काम करते हैं। तो ये बहन जी के कौन से काम है? और बहन जी के बारे में एक बार और पूछ लेता हूँ कि जो bsp है वो अपना मैनिफेस्टो जारी नहीं करती है कि संविधान ही मैनिफेस्टो है, बाबा साहब ने जो दिया था वो सब हम काम करेंगे।
हैं। जैसे
तो पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि बहन जी के कौन से कौन से कामों को बीजेपी और कांग्रेस भुनाने का काम करती है, उनको अपने तरीके से दिखाती है कि जैसे लाडली योजना वगैरह वगैरह, मैं आपसे जानूंगा तो वो बताएं, और अपना bsp मैनिफेस्टो क्यों नहीं जारी करती है वो भी बताएं।
जी जी जी, जैसे कि आपने ये प्रश्न किया, मैं तमाम तरह के कैडर कैंपों के माध्यम से या जो पार्टी की मीटिंग होती है छोटी-छोटी, उनके माध्यम से इस बात को बताने का काम करता हूँ।
जी।
जैसे ये कहते हैं कि अभी हाल फिलहाल का ही लीजिए, यहाँ से शुरू करते हैं फिर पीछे जाते हैं।
जी
इन्होंने अभी भारतीय जनता पार्टी ने एक लखपति दीदी की बात की, यहाँ से स्टार्ट करते हैं।
जी।
लखपति दीदी की हम इतनी लाख, इतने करोड़, इतनी जब जितना भी इन्हें संख्या तो चाहे जितनी बोल दें, इनके मन में जो आता है वो संख्या बोल देते हैं। उसको जैसे इन्होंने संख्या बोली थी कि हम 2 करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष देंगे, 2 करोड़ के साथ 10 करोड़ 20 करोड़ हो गए, 20 करोड़ देने की जगह उन्होंने करोड़ों रोजगार खत्म और कर दिए प्राइवेट सेक्टर में दे करके। तो इन्होंने संख्या तो कितनी बोल दें, इतनी लखपति दीदी बनाएंगे। आदरणीय बहन जी ने 2007 की सरकार बनाने के बाद उत्तर प्रदेश में रहने वाले सभी गरीबों को, चाहे जिस जात वर्ग मजहब के गरीब हों, उस गरीब के घर में, किसी भी गरीब के घर में पैदा हुई बेटी को लखपति बनाने का काम किया था, उसकी नकल है इनकी लखपति दीदी योजना नंबर वन। दूसरी, आपने एक सुना होगा कि जहाँ झुग्गी वहीं झोपड़ी वहीं मकान, इन्होंने तमाम तीनों पार्टियां कहती हैं, बीजेपी भी कहती है, आम आदमी भी कहती है, कांग्रेस भी कहती है। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश की चार चार मुख्यमंत्री आदरणीय बहन जी ने उत्तर प्रदेश में जब जब सरकार बनाई तो जो व्यक्ति जहाँ पे रहते थे वो ज़मीन उनको वहीं दे दी, लेकिन इसको कानूनी रूप से कानूनी रूप से 2007 की सरकार में मालका हक योजना के अंतर्गत जो लोग जहाँ रहते थे उस ज़मीन का उन्हें रजिस्ट्रेशन करा दिया, रजिस्ट्री कर दी उनकी सरकार ने, साथ ही साथ उन्हें चार लाख का लोन दिलाया और वो दो लाख लोन सरकार ने भरा और दो लाख लोग पात्र व्यक्ति ने भरा। उसमें ना कोई जात देखी, ना कोई धर्म देखा, ना वर्ग देखा, जो व्यक्ति जहाँ रहता था गरीब है तभी रहता झुग्गी झोपड़ी में, उसको वो दे दी। तीसरा, उन्होंने बड़े पैमाने पर शहरों में मान्यवर कांशीराम साहब योजना के अंतर्गत लाखों दो कमरे के पक्के मकान देने का काम किया, जिसकी घोषणा 2014 में सात में बहन जी ये कर चुकी थी और 2014 के प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के रूप में श्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा था कि हम 2022 तक सबको छत दे देंगे, चाहे वो ना, नाले के किनारे रह रहा हो, चाहे पुल के किनारे रह नीचे रह रहा हो, चाहे रेल की पटरी के। बहन जी ने उत्तर प्रदेश में वो करके दिखा दिया था। इन्होंने कहा अभी तक करके नहीं दिखाया, बहन जी ने कहा नहीं था, बहन जी ने आवश्यकता समझी और करके दिखाया। गांव में उसी तरीके से महामाया आवास योजना के अंतर्गत लोगों को दिया, शहरों में मानवर मानसा कांशीराम साहब शहरी समग्र विकास योजना के अंतर्गत दिया। ये कहते थे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इन्होंने बेटी बचाने के लिए ना तो गरीब की बेटी को कुछ हिस्सेदारी दी, बल्कि योजनाओं पे के खर्च उतना नहीं किया जितना इन्होंने प्रचार पे खर्च किया। बहन जी ने योजना पे प्रचार में खर्च नहीं किया, उस योजना को इम्प्लीमेंट करने में खर्च किया। बेटी पढ़ाने के लिए 25 लाख रुपए दिए, साइकिल दी ताकि गरीब की बेटी स्कूल और 2-4 किलोमीटर दूर हो तो साइकिल से चली जाए, ताकि वो अपना इंटर कर ले, ग्रेजुएशन कर ले। ठीक उसी तरीके से उन्होंने बेटी बचाने के लिए लखपति बनाने का, गरीब के घर में अगर बेटी लखपति पैदा होगी तो कौन अपनी बेटी को गर्भ में मारने का काम करेगा? वो सोचेगा हमारी गरीब हमारी बेटी तो पैदा हो, अगर बेटी पैदा होगी तो लखपति बनेगी, बेटा पैदा होगा तो लखपति बनेगा, थोड़ी बनेगा वो। इसलिए लोगों ने जो गर्भ में मारने की प्रवृत्ति पूरे देश में है गरीब के, खास तौर से गरीबी करता है या फिर गरीब करता है या फिर वो लोग करते हैं जो तकियानूसी लोग होते हैं, जो उस तरह की भावनाओं से ग्रस्त होते हैं। तो बहन जी ने गरीब के घर में पैदा हुई बेटी को लखपति बनाकर तो बेटी बचाने का भी काम किया, बेटी पढ़ाने का भी काम किया, जिसका ये केवल खोखला नारा देते हैं। ठीक उसी तरीके से इन्होंने नौकरियों की बात की कि भाई हम दो करोड़ देंगे, इन्होंने तो खाली घोषणा की। बहन जी करोड़ों नौकरियां पहले ही अपनी सरकार में 2007 से 12 से पहले वाली सरकारों में भी, 2002 की सरकार में भी लाखों नौकरियां दी, सत्तानवे की सरकार में बैकलॉग के माध्यम से एससी की, एसटी की, ओबीसी की भरी, न सिर्फ उसमें एससी, एसटी, ओबीसी को दिया, बल्कि 17 वर्षों के बाद उत्तर प्रदेश में जो भर्ती बंद थी सामान्य वर्ग की, उस सामान्य वर्ग की भर्ती प्रक्रिया बंद प्रक्रिया को खोलने का काम किया और सर्व समाज के लोगों को भर्ती प्रक्रिया के खोलने के बाद लाखों नौकरियां अपर कास्ट के बच्चों को भी देने का काम किया। यानी कि गरीब जो सरकारी नौकरी की बात हो, वो सरकारी वो देने का काम भी बहन जी ने किया। पहला और ऐतिहासिक काम किया प्राइवेट सेक्टर में नौकरी, जो एस सी एस टी के लोग और लोगों को प्राइवेट सेक्टर में नौकरी नहीं मिलती है और प्राइवेट सेक्टर के लोग सरकारी धन लेकर का फ़ायदा उठा करके सस्ती ज़मीन लेकर के अपनी फैक्ट्रियां लगाते थे, उनको बहन जी ने कहा कि भाई आपको फैक्ट्री लगाएं, हम सुविधाएं देंगे, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था करेंगे, आपको सुख सुविधाएं देंगे, सस्ती ज़मीन देंगे, लेकिन तीस परसेंट रिजर्वेशन आपको यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर में देना पड़ेगा।
जी।
और वो हुआ। तो एक बड़ा काम बहन जी ने किया कि सरकारी कॉन्ट्रैक्ट में 1942 में बाबा साहब ने जो मांग की थी कि, कि किसी तरीके से हमारे लोग भी सरकारी, तो सी पी डी डब्ल्यू में 1127 ठेकेदार उस समय होते थे, जो ग्रीवेंस शुल्क का बाबा साहब लिखे, और एकमात्र एस सी का था। तो उसके को मद्देनजर ध्यान में रखते हुए बहन जी ने से 25 लाख तक के ठेकों में उन्होंने रिजर्वेशन की व्यवस्था की, ये काम किए। और जहाँ तक रही बात है कि bsp अपना मैनिफेस्टो, वैसे तो बहुत सी योजनाएं हैं, हम आपको गिनाएंगे तो पूरा कम से तीन घंटे अभी लगेंगे, मतलब बहुत सी ऐसी योजनाएं बहन जी ने न सिर्फ यही किया बल्कि लॉ एंड ऑर्डर, उनका नारा था कि बहन जी का ये पैगाम स्वच्छ प्रशासन उम्दा काम, ये नारा जो आज ये कहते हैं, स्वास्थ्य कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास, इस तरह के नारे देते हैं।
जी बिल्कुल।
अरे बहन जी ने तो करके देखा है सबका साथ सबका विकास। भाई सब समाज को नौकरियां दी, सब समाज को सरकारी ठेकों में नौकरियां में हिस्सा मिला, बैकवर्ड को हिस्सा मिला, बहन जी ने वो करके दिखाया। और जो you know ये कहते हैं कि जहाँ तक ये बात आप जो ने कहा कि बहन जी ने मैनिफेस्टो के, मानवर कांशीराम साहब ने बहुजन समाज पार्टी की स्थापना के बाद से ही स्पष्ट रूप से कहा था हमारी पार्टी का कोई मैनिफेस्टो नहीं होगा, क्योंकि मैनिफेस्टो जारी करने वाले लोग झूठे होते हैं। उन झूठे लोगों को अलग करने को, उस झू अपने आप को झूठ, क्योंकि वो हर चीज़ को प्रपोज करते, जो कहते तो उसको करके दिखाते थे उन्होंने। तो इसलिए उन्होंने कहा हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो होगा, भारत के संविधान में लिखा हुआ एक एक शब्द हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो होगा। हम सत्ता में आएंगे तो जो संविधान में लिखा है उसको हम हकीकत में इम्प्लीमेंट करेंगे, ये हमारा मैनिफेस्टो है। तो ये चीज़ें माननीय बहन जी ने इसको इम्प्लीमेंट करने का काम किया।
जी। अशोक जी, मैं एक आखिरी सवाल आपसे रखूंगा, क्या कहना चाहेंगे कि जो वाल्मीकि समाज की जो पार्टी कहते हैं वो तो आम आदमी कहते हैं, क्योंकि झाड़ू निशान है उसको, और वाल्मीकि समाज अधिकांश झाड़ू का काम करता है, जबकि डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर सब बन गए हैं। क्या कहना चाहेंगे कि दिग्भ्रमित करने का काम है, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, देखिए, ये पूरी तरह से आई वॉश है और जो मनुवादी आरएसएस का ये बिल्कुल खास आदमी है और झाड़ू का निशान इन्होंने पूरी उसके साथ लिया साजिश के तहत, पूरी इन्होंने दिल्ली में वो किया, पूरा इन्होंने सर्वे किया। 40 लाख से ज़्यादा वाल्मीकि समाज है यहाँ पर दिल्ली के अंदर, जो वोटर है, परिवार के साथ रहता है, ताकत में है। और उन्होंने सर्वे करके सबसे पहले वाल्मीकि समाज को टारगेट किया और उन्होंने झाड़ू का निशान इसलिए लिया क्योंकि हजारों वर्षों से झाड़ू से आस्थाएं हैं रोजी रोटी की, तो इसीलिए जो नहीं भी है सफाई कर्मचारी तो उनके बाप दादे या माँ बाप का किसी ना किसी से जुड़े हुए थे, तो झाड़ू का निशान आते ही वो एक तरफा वोट की गारंटी हो गई। तो इस वजह से उन्होंने साजिशन लिया था। जबकि सबसे बड़ा शोषण जो इसने आम आदमी पार्टी ने पिछले तीन बार की सरकार में किया है, जो हमारा उसमें उसने रिजर्वेशन ख़त्म किया। देखो, केजरीवाल भारत के अंदर पहला ऐसा राजनेता हो गया जिसने डायरेक्ट हमारा रिजर्वेशन ख़त्म किया अनुसूचित जाति का। जो स्किल एंड इंटरप्रेन्योर यूनिवर्सिटी बनी 2020 में, उसमें एस सी एस टी का रिजर्वेशन लागू नहीं किया। और 2020 और 21 का जो बजट है, दिल्ली का फाइनेंशियल बजट है, उसमें डायरेक्ट इसने जो हमारा एस सी अनुसूचित जाति का जो अलग से पैसा आता था, तेरह सौ चौदह सौ करोड़ रुपए हमारे बच्चों के उसका अपलिफ्टमेंट का, पढ़ाई लिखाई का, उनके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का, उसको ख़त्म करके इसने जो सामाजिक उसमें जो वो है फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं या ओल्ड एज हैं या वुमेन्स हैं, उनके साथ जोड़ दिया। तो इसने तो सबसे बड़ा धोखा किया। और सफाई कर्मचारियों को कहा था पक्का करूंगा, डिग्निटी की तरह लाइफ दूंगा, वो पूरी की तरह इसने कुछ नहीं किया और उनको ठेके पे रखा है। तो इसने इसने जो पूरी तरह से उन्हीं का आदमी है, ये आरएसएस का बिल्कुल बीजेपी का और आम कांग्रेस और आम आदमी पार्टी, ये तीनों भाई बहन हैं आपस में और ये तीनों के विरुद्ध हमारी लड़ाई है। इसीलिए हमारी पूरी तमाम व्यापक टीम ने आज वाल्मीकि समाज ने बहुजन समाज पार्टी का दामन थामा है।
क्या लगता है कि आपके में जुड़ने से पूरे देश का वाल्मीकि समाज बहन जी को प्रधानमंत्री बनाने की आप बात करते हैं तो पूरा जुड़ेगा?
सर पूरा जुड़ेगा। आंध्र प्रदेश से मुझे फ़ोन आ रहे हैं, मुझे पंजाब से फ़ोन आ रहे हैं कि अब हमारे यहाँ भी कराओ, हम भी हम भी वाल्मीकि समाज के बड़े बड़े ग्रुप और हम उसके साथ जुड़ेंगे, bsp के साथ जुड़ेंगे। तो अभी तो बिल्कुल एक आंधी सी चलने वाली है, एक माहौल ऐसा क्रिएट हो गया कि वाल्मीकि समाज को ये भी नहीं पता था कि भाई bsp हमारी पार्टी है और कोई पार्टी नहीं है। बहुजन समाज पार्टी जिस पे हम हक से, अधिकार से हम अपना जता सकते हैं और उन नेताओं से हम, तमाम हमारे नेता हैं जिनको हक से हम मांग सकते हैं। तो इसलिए हमारी एक पार्ट, एकमात्र पार्टी है बहुजन समाज पार्टी और इसमें हम वापस हम आ रहे हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुजन समाज की एक ऐसी किताब, कहीं हम भूल ना जाएं, एक ऐसी ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको ऑडियो वीडियो देखने को मिलना है। ये पहली बहुजन समाज की ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आप वीडियो भी देख सकते हैं। अब किताब के अंदर कैसे वीडियो देख सकते हैं ये मैं आपको पहले दिखा दूं। आइए तो हम देखते हैं। सबसे पहले आपने करना ये काम है कि किसी भी पेज पर मोबाइल द्वारा आप गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने के बाद आपको कैमरे का निशान नजर आता है, इस कैमरे पे आप क्लिक करेंगे तो ये क्यू आर कोड को स्कैन कर लेगा। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये लिंक आ गया। आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे आपकी वीडियो चालू हो जाएगी, यानी कि आपको एक सटीक जानकारी मिलने वाली है, एक ऑथेंटिक जानकारी मिलने वाली है। बहुजन समाज की पहली ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको तमाम महापुरुषों की जानकारी मिलने वाली है। आप इस किताब में देख पाएंगे तथागत सम्यक बुद्ध, जिनकी पूरी जीवनी आपको मिलने वाली है, महान सम्राट अशोक जिनका जीवनी आपको इसके अंदर पूरी मिलने वाली है, संत कबीर दास, संत शिरोमणि गुरु रविदास, सम्राट मीर भोज जिन्होंने इतिहास रचने का काम किया, गुरु घासीदास बाबा, वीरांगना झलकारी बाई, वीरांगना ऊदा देवी पासी, नागेली वीरांगना की कहानी, एकलव्य जिसका अंगूठा काट लिया था धोखे से, चोखा मेला हरिचंद ठाकुर, ज्ञानदीप छत्रपति शाहूजी महाराज, बिरसा मुंडा, ज्योतिबा फूले, माता सावित्रीबाई फूले, फातिमा शेख, E V Ramaswamy, Swami Achyutanand, Baba Saheb doctor B R Ambedkar, जिनका मूल ग्रंथ आपको इसमें छोटी सी किताब में मिलने वाला है। आप ऑडियो भी देख सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं। माता रमाबाई, मोतिया रावण कंगाली, सरदार ऊधम सिंह, ललई सिंह यादव, दशरथ मांझी, शिवदयाल सिंह चौरसिया, कर्पूरी ठाकुर, भंवरी देवी, मान्यवर काशीराम साहब जिन्होंने इतिहास को दोबारा दोहराने का काम किया था, वीरांगना फूलन देवी, बहन कुमारी मायावती, संकल्प भूमि और पूना पैक्ट। बहुजन समाज का एक मूल ग्रंथ यह आपके पास आ गया है और आप इसको बिल्कुल भी देरी ना करें। तो साथियों, अगर आप ये किताब मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आप नंबर देख रहे हैं, इस नंबर पर आप हमें अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं, कितनी किताब आपको चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि यह किताब पूरे भारतवर्ष में घर घर नजर आए तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने कमेंट हमारे सुझाव बॉक्स में ज़रूर दें और किताब को अपने घर पे मंगाना बिल्कुल भी ना भूलें।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।